जय माता दी दोस्तों, मैं अवधेश भदौरिया TAPOBHOOMI Classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं स्वास्थ्य विभाग की योजनाओं के बारे में। इसके पिछले वीडियो लेक्चर में हमने पढ़ा था महिला एवं बाल विकास विभाग की योजनाएं, यानी कि हम लगभग चार या पांच नंबर का इसमें से कंप्लीट कर चुके हैं और बाकी चार और पांच नंबर का अगले तीन वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, स्वास्थ्य विभाग की योजनाओं में सबसे पहले हम देखते हैं जो स्वास्थ्य संरचना का जो मॉडल है जो मध्य प्रदेश में अपनाया गया है वह है त्रिस्तरीय स्वास्थ्य संरचना। यह राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति के तहत अपनाई गई है। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं यह त्रिस्तरीय स्वास्थ्य संरचना क्या है। इसमें यह बताया गया है कि जिस हिसाब का जनसंख्या वाला क्षेत्र होगा वहां पर उसी हिसाब की चिकित्सीय सुविधा दी जाएंगी। जैसे कि मान लीजिए कोई सामान्य क्षेत्र है जहां की जन-, जनसंख्या पांच हजार है तो वहां पर एक उप स्वास्थ्य केंद्र खोल दिया जाएगा। तीस हजार की जनसंख्या वाले एरिया में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोल दिया जाएगा और एक लाख बीस हजार की जनसंख्या पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र खोल दिया जाना चाहिए। लेकिन आदिवासी क्षेत्रों के लिए वहां जनसंख्या की लिमिट अलग है, यानी कि आदिवासी क्षेत्रों में अगर तीन हजार की जनसंख्या हो, हो जाती है तो वह वहां पर उप स्वास्थ्य केंद्र खोला जाना चाहिए। बीस हजार की जनसंख्या पे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और ती-, अस्सी हजार की जनसंख्या पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र। दोस्तों, इनमें अंतर क्या है इन स्वास्थ्य केंद्रों में? उप स्वास्थ्य केंद्र पे वो सुविधाएं नहीं रहती जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पे रहती हैं, इस प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पे ज्यादा सुविधाएं रहती हैं। इसी प्रकार से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से ज्यादा सुविधाएं रहती हैं। तो इस आधार पे इन, इन स्वास्थ्य केंद्रों को बांटा गया है। दोस्तों, अब हम देखते हैं स्वास्थ्य विभाग की विभिन्न योजनाओं के बारे में। तो योजनाएं तो बहुत सारी हैं, लेकिन यहाँ पर हम कुछ महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण योजनाओं के बारे में देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले है दीनदयाल अंत्योदय उपचार yojana. दीनदयाल उपाध्याय जनसंघ के एक प्रमुख नेता थे, उनको आप जानते ही होंगे। उन्होंने अंत्योदय का कंसेप्ट दिया था। अंत्योदय का मतलब क्या होता है? अंत्योदय का अगर संधि विच्छेद करें तो इसका मतलब होता है अंत धन उदय, यानी जो अंत में है, जो सबसे आखिर में है, उसका भी उदय हो जाए, उसका भी भला हो जाए, ऐसा काम होना चाहिए, उसको अंत्योदय कहते हैं। यानी सबसे गरीब आदमी का भी कल्याण हो जाए, जो सबसे पिछड़ा है उसका भी कल्याण हो जाए, ठीक है। तो ये वर्ड होता है अंत्योदय। तो दीनदयाल अंत्योदय उपचार yojana क्या कहती है? इसमें जो हितग्राही हैं वो एस सी एस टी के सदस्य हैं, ऐसे सदस्य जो गरीब हैं यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन में हैं, ऐसे लोगों के लिए यह योजना है। इस योजना के तहत ऐसे परिवारों को बीस हजार रुपए की एक लिमिट रख दी जाती है, एक कार्ड बन जाता है कि ये कार्ड है आपका, आप पूरे आप अपने परिवार को बीस हजार रुपए तक का इलाज करवा सकते हैं किसी भी सरकारी अस्पताल में। ठीक है, अगर डॉक्टर सरकारी अस्पताल में उनका इलाज नहीं कर पाता या फिर मान लीजिए उसको लगता है कि कहीं दूसरी जगह प्राइवेट हॉस्पिटल में इलाज अच्छा हो सकता है और रेफर कर देता है, तो वहां भी ये चीज मान्य हो जाएगी। लेकिन अगर आप डायरेक्टली प्राइवेट हॉस्पिटल में जा रहे हो तो आपको ये बीस हजार रुपए वाली मदद नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बात है ये है कि यह 25 सितंबर 2000 से शुरू हुई थी। कभी-कभी डायरेक्टली डेट पूछ देते हैं कि ये वाली जो योजना है किस महीने में कौन सी सन में चालू हुई थी। तो निःशुल्क उपचार पूरे परिवार को मिलता है बीस हजार का, ना कि ऐसा कि हर बंदे को बीस-बीस हजार का मिले, पूरे परिवार को मिलता है। इसी में अगला पार्ट है दीनदयाल चलित अस्पताल योजना। इसी के बाद मई 2006 में दीनदयाल चलित अस्पताल योजना शुरू की गई कि जो लोग अस्पताल तक नहीं पहुंच पा रहे उनके पास अस्पताल को पहुंचना चाहिए। इसमें एक बड़ी सी वैन होती है जिसमें सारी सुविधाएं होती हैं, उसको हम दीनदयाल चलित अस्पताल कहते हैं और वही पहुंचता रहता है। ये योजना एस सी एस टी के क्षेत्रों में यानी कि अनुसूचित जाति जनजाति क्षेत्रों में स्वास्थ्य की सुविधाओं की को तीव्र शीघ्रता से उपलब्ध कराने के लिए चालू की गई है। लेकिन यहाँ पे देखो जो महत्वपूर्ण बात यह है कि यह एस सी एस टी के क्षेत्रों में चालू हुई है। ऐसा नहीं है कि केवल एस सी एस टी के जो एस सी या एस टी में है वो ही इसके हितग्राही हैं। उन क्षेत्रों में अगर कोई जनरल या ओबीसी का है वो भी इन अस्पतालों पर इलाज करा सकता है। एक वैन टाइप की आती है बड़ी सी जिसमें सारी सुविधाएं होती हैं, वहां पे डॉक्टर आते हैं किसी स्पेशल प्लेस पे, एक विशेष दिन पे ही वो आते हैं, तो वहीं पे सब मरीज इकट्ठा हो लेते हैं। वर्तमान में मध्य प्रदेश के इक्यानवे विकास खंडों खंडों में यह योजना संचालित की जा रही है। अब हम देखते हैं अगली योजना। अगली योजना है जननी सुरक्षा योजना। दोस्तों जननी सुरक्षा योजना शुरू क्यों की गई? जैसा नाम है इसका वही इसका आधार है कि जननी सुरक्षा योजना, यानी कि जननी की हमको रक्षा करना है, यानी माता की रक्षा करना है। माता की रक्षा कैसे होगी? पहले क्या था कि 2005 में जो डिलीवरी होती थी बच्चों की वो ज्यादातर घरों में ही होती थी। संस्थागत प्रसव जो थे यानी कि जो अस्पताल में हॉस्पिटल में जो डिलीवरी होती थी उन वो केवल 26% होती थी। तो जब घरों में प्रसव कराए जाते थे वहां पर जननी के बारे में यानी माता का माता माता और बच्चे दोनों को ही खतरा रहता है, है कि नहीं? तो उसी को कम करने के लिए सरकार ने आर्थिक मदद देना शुरू की कि अगर आप हॉस्पिटल में आके प्रसव कराएंगे तो आपको चौदह सौ रुपए मिलेंगे अगर आप ग्रामीण हैं, आपको ग्यारह सौ रुपए मिलेंगे अगर आप शहरी हैं। और जो उनको लेके आएगा उसको भी दो सौ रुपए मिलेंगे, क्योंकि उसने उनको सलाह दी कि आप लेके आओ, ठीक है। तो ये जो सुरक्षा योजना शुरू की, इसका काफी लाभ मिला सरकार को। और 2005 में जब संस्थागत प्रसव मात्र 26 परसेंट था, 2009 में पैंसठ परसेंट हो गया। और अभी के आंकड़े अपन को पता नहीं है। अभी के तो मेरे हिसाब से आंकड़े यही होंगे, कम से कम नब्बे पंचानवे तो हो ही जाना चाहिए, क्योंकि मेरे जिले में तो लगभग हर कोई हॉस्पिटल में ही डिलीवरी करवाता है, ठीक है। अब देखते हैं अगला है राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम। ये हम पढ़ चुके हैं टीकाकरण वाले पाठ में कि जो छह जानलेवा बीमारियां हैं उनके लिए जो टीके लगाए जाते हैं, BCG, polio, DPT, hepatitis B, खसरे, ये सभी राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम के तहत आते हैं। तो आपने अगर अभी टीकाकरण का वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दी है, उस प्लेलिस्ट में जाके आप टीकाकरण वाला चैप्टर देखते हो। अब देखते हैं विभिन्न कार्यक्रम जो स्वास्थ्य विभाग की के तहत किए जा रहे हैं। सबसे पहला है पल्स पोलियो कार्यक्रम, इसमें कुछ नहीं है, बस पल्स पोलियो की जो दो बूंद जिंदगी की जो पिलाते हैं बस वही है इसमें। दूसरा है राष्ट्रीय मलेरिया रोधी कार्यक्रम। मलेरिया रोधी जो कार्यक्रम है वो मध्य प्रदेश के 18 जिलों के 90 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में संचालित हो रहा है। स्वास्थ्य प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र यानी कि जहां पे जनसंख्या तीस हजार है और आदिवासी क्षेत्रों में बीस हजार है। ये जो कार्यक्रम है इसको विश्व बैंक से वित्तीय सहायता मिलती है, यानी विश्व बैंक इस कार्यक्रम को संचालित करने के लिए कुछ आर्थिक मदद करता है। अगला कार्यक्रम है कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम। कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम जब शुरू किया गया था तब प्रति दस हजार लोगों पर छह कुष्ठ रोगी हुआ करते थे, जो कि घटकर वर्तमान में दो दशमलव चार कुष्ठ रोगी प्रति दस हजार हो गए हैं। कुष्ठ नियंत्रण कार्यक्रम भी इसी प्रकार का है, इसमें कुष्ठ रोगियों को दवाइयां एवं उनके बच्चों को अलग से रहने की व्यवस्था करवाई जाती है। दूसरा, तीसरा है यहाँ पर अंधत्व निवारण कार्यक्रम। इस योजना के तहत, इस कार्यक्रम के तहत अभी तक लगभग अठारह दशमलव तीन लाख लोगों की आंखों के ऑपरेशन हो चुके हैं, यानी ये एक बहुत बड़ा कार्यक्रम है। अगला है परिवार कल्याण एवं टीकाकरण कार्यक्रम। इस कार्यक्रम में क्या है, परिवार कल्याण जैसा कि बोल दिया है, टीकाकरण तो अपन को समझ में आ रहा है कि माता को भी टीके लग गए, टीटी का टीका लगता है जो दो है, शिशुओं को भी जो लगता है बीसीजी, डीपीटी, टिटनेस, मिजल्स, बहुत सारे टीके लगते हैं, वो लग गए, चलो ठीक है। अब परिवार कल्याण, परिवार कल्याण से मतलब है परिवार नियोजन और जो जिस तरीके से परिवार को रखना है, मैनेज करना है, वो सारी चीजें। तो नियोजन के लिए क्या है, नसबंदी, निरोध प्रयोग के प्रोत्साहन और गर्भवती, ये दोनों चीजें बताई जाती हैं। तो ये कार्यक्रम हो गया। अब जो अगला हमारा कार्यक्रम है वह है राष्ट्रीय वेक्टर जनित रोग नियंत्रण कार्यक्रम। ये विशेष रूप से मलेरिया की रोकथाम के लिए शुरू किया गया है। इसमें क्या होता है कि गांव-गांव से लोग बाग, होता क्या है कि जब आ, व्यक्ति को बुखार आता है तो मलेरिया का चेकअप बहुत बाद में कराता है। तो इस yojana के तहत क्या है कि फ्री मुफ्त में मलेरिया की चेकिंग होती है कि भाई किसी को बुखार आ रहा है तो उसकी ब्लड की जांच होगी राष्ट्रीय वेक्टर जनित रोग नियंत्रण कार्यक्रम के तहत। और भी जो इस प्रकार की बीमारियां हैं वो इसमें आती हैं और इसको विश्व बैंक की सहायता मिलती है। यह प्रदेश के नौ जिलों में कार्यरत है ये कार्यक्रम अभी। अब दोस्तों आते हैं हम राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन। तो दोस्तों नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं पहले ही क्लास सेवन में। आईसीडीएस आया था जैसे महिला एवं बाल विकास में, वो भी हम पढ़ चुके थे। यहाँ पर एनआरएचएम आया है, ये भी हम पढ़ चुके हैं। तो एनआरएचएम अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो आप क्लास सेवन में जाकर पढ़ लीजिए, प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां पे क्लिक करेंगे और सातवें नंबर की क्लास में आपको राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन मिल जाएगा। साथ ही साथ आप आईसीडीएस भी पढ़ लें वहीं से, क्योंकि ये दोनों चैप्टर वहां भी हैं और यहाँ भी हैं, तो इनसे क्वेश्चन बनने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज बताइए। आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। होली खेलिए लेकिन पानी की बर्बादी ज्यादा मत कीजिए। धन्यवाद। जय माता दी।